गुड़माने एक्ष्टुएंट्स आज हम तर्कुमती में एक्सरसाइज 3.3 करेंगे तो सभी छातर देखें इसमें प्रस्टनाबली 303 में पहला कॉस्टन है हमको इसका मान ग्याद करना है और इसको माइनस 1.2 से करना है जिसका लेप्टें साइट लेके चलेंगे लेप्टें साइट केतना है साइन स्क्वेर पाइवाई 6 पिलस कॉस्ट स्क्वेर पाइवाई 3 माइनस 10 स्क्वेर पाइवाई 4 ठीक है तो साइन पाइवाई 6 साइन पाइवाई 6 कितना होता है साइन 30 का मान कितना होता है बन बाइ 2 तो इहां कितना हो जाएगा बन बाइ 2 का स्क्वेर प्लस cos pi by 3 cos pi by 3 means cos 60 cos 60 कमान केतना होता है यह भी 1 by 2 होता है इसका square और 10 pi by 4 10 pi by 4 हो यहाने 1045 1045 कमान होता है 1 तो हम देखते हैं यह हो जाएगा 1 by 4 1 by 4 इसका मानों कि 1 by 2, 1 by 2, और यह आता है, minus 1 by 2, यह कितना आपका right hand side आ गया, clear, इसी तरह से second question है, इसको भी कर सकते हैं, इसमें आपको left hand side कितना दिया हुआ है, 2 sin square 5 by 6 plus cos square 7 by 6 into cos square 5 by 3, तो इसको हम देखते हैं, 2 sin by 6, sin by 6 बनवाई 2 होता है, तो यहां आजाएगा बनवाई 2 का whole square, cos 7 by 6, तो यहां आप देखेंगे, cos square यह हो जाएगा आपका, 5 plus 5 by 6 into cos square 5 by 3, तो यह हो जाएगा आपको 2 into 1 by 4, और यहां पर हम देखते हैं, कि cos 180 plus theta जो होता है, वो होता है minus cos theta, तो यहां जो value आएगी, minus 2, minus 2 का whole square, clear, और cos by y 3, cos by y 3 होता है, 1 by 2 का whole square, इसको solve कर लीजे, तो हम देखते हैं, 2 says 4 cancel होगा, तो यह 1 by 2 plus 4 into 1 by 4, 4 of 4 cancel, कितना आ गया, 1 by 2 plus 1 equal 3 by 2, यह आपका right hand side आ गया, clear, तो हमने दोनों question कर दी है, इसको आप लोग note कर लें, अब हम next question पर आते हैं, अब आपको इसमें sin 75 का मान ग्याद करना है, तो यहाँ देखिए, sin, पहला वालो question solve कर रहे हैं, sin 75 equal sin 45 plus 30, ठीक है, अब इसको आप सूत्र कौन सा लगाएंगे, आपको हमने फर्मूला बताया था, कौन सा फर्मूला है, इस फर्मूला को यूज़ करके, हम यहाँ पर A किस्तान पर 45 रख देंगे, और B किस्तान पर A कितना रख देंगे, 45 और B कितना रख देंगे, 30 रखने पर, इस कमान कितना हो जाएगा, साइन 45, कॉस 30, पिलस कॉस 45, साइन 30, तो साइन 45 रख कितना होता है, बन वाई, रूट 2 और कॉस 30 कितना होता है, रूट 3 अपॉन 2, पिलस, कॉस 45 कितना होता है, बन वाई, रूट 2, इंटू, साइन 30, बन वाई 2, तो हम इसमें देखते हैं, बन वाई रूट 2 कामान निकल गया, तो अंदर क्या बचेगा, रूट 3 अपॉन 2, प्लस, बन वाई 2, इसको थोड़ा और सिंपिल कर लो, तो यह हो जाया का आपका, रूट 3 पिलस 1 अपॉन 2 रूट 2, क्लिया, तो यह आपका, पहला कोशन सॉल्व हो गया, अब इसका सेकंड कोशन, सेकंड कोशन देखते हैं, 10, 15, तो 10, 15, कितना हो जाएगा आपका, 10, 45, माइनस, 30, क्लिया, अब आपको फार्मूला आपने, लिखा दिये थे सारे, या फार्मूला इसका लगेगा इसमें, tan A-B आपको अपको इससके इसके सार्मूला में गया है, a एक्वानान् सार्मूला इससके सार्मूला में बारो इससके दिये रूख़ा 되어 रखने पर कितना हो जाएगा 10 45 minus 10 30 अपन 1 प्लस 1045 1030 1045 कितना होता है 1 और 1030 कितना होता है 1y root 3 1 plus 1 into 1y root 3 तो यह value आजाएगी root 3 minus 1 upon root 3 और यहाँ पर हम root 3 उपर आजाएगा और यहाँ आजाएगा root 3 plus 1 root 3 और root 3 cancel हो गया कितनी value हो गई आपकी root 3 minus 1 root 3 plus 1 यह आपका answer हो गया आपको समझना है इसको note कर लो और इसको ध्यान से note करने बाद आप अपने मन से करेगे इसको बेना देख्ये हुए और फिर आप देखो कि अगर कोई दिक्कत आ रही तो फिर आप बीडियो देखें और फिर चेक करें और फिर करें जब तकि आपसे स्वयम बढ़ने लगे अब हम अगले कोस्टन पर आती है अब आपको यह वाला कोस्टन करना है शिद्ध करना है तो इसमें आप देखना कि यह होता है पॉस ए कॉस बी यह आपका फार्मूला होता है कॉस ए कॉस बी माइनस साइन ए साइन बी इक्वल होता है कॉस ए प्लस बी अब इस सूतर में इस फार्मूला में ए बराबर पाइब फूर माइनस एक्स और बी बराबर पाइब फूर माइनस वाई लखने पर तो अब देखेंगे कितना जाएगा गॉस पाइब फूर माइनस एक्स गॉस पाइब फूर माइनस वाई माइनस साइन पाइब फूर माइनस एक्स साइन पाइब फूर माइनस वाई तो यह जो एक्कोल आएगा आपका कॉस राइटेट में का हो जाएगा पाइब फूर माइनस एक्स प्लस पाइब फूर माइनस वाई यह है एक्कोल आजाएगा आपका कॉस पाइब फूर और पाइब फूर कितना हो गए मिलके पाइब फूर माइनस एक्स प्लस वाई अब आपको पता है कॉस 90 माइनस थीटा पॉस 90 माइनस थीटा एक्वल 9 थीटा यह हम जानते हैं तो इसके आधार पर इसका मान कितना हो जाएगा साइन एक्स प्लस वाई और जी कितना आ गए आपका जी आपका सिद्ध्य हो गया डाइट इंसाइड आ गया प्रूब्ड है किलियर तो सभी बच्चे इसको अच्छी तरह समझ गया होंगे अब हम आगे कोछ अब आपको सेविन पॉसन इसको करना है तो इसको बहुत ही सिंपल है चलिए करते इसको भी तो आप एकड़ करेंगे यह लेटें साइड लेके चलिए 10 पाइब फूर प्लस एक्स अपान 10 पाइब फूर माइनस एक्स इसमें कौन सा फर्मूल लागेगा 10A प्लस 10B अपान 1 माइनस 10 पाइब फूर इन्टो 10X इस 10 है अब यहाँ पर लगेगा 10A माइनस बी का फर्मूला यहाँ हो जाएगा 10 पाइब फूर माइनस 10 एक्स वन प्लस एक टैन पाइब फूर इंटो एक्स इसको सरल करिए 10 फाइब फूर को इतना होता वन प्लस एक्स यह कितना हो जाएगा वन माइनस तैन एक्स और इसी को हम जब 10 फाइब फूर बन रखेंगे तो यह हो जाएगा 1 प्लस 10 X 1 माइनस 10 X और इसको स्वर्व करने पर क्या जाएगा 1 प्लस 10 X 1 माइनस 10 X इसका होल स्क्थ जैब का राइटे साइट आ गए जाए एक्स एक्सको नूट कर लो और इस तरह के और भी इसमें जो भी questions हैं उनको सभी को हल करके आपको दिखाना है notes बना करके ठीक है